तो आज का टॉपी हमारा है रिलेसर फंक्षन के जो हम्होंने फूर्धर टैफ्स पढ़ते हैं इसके पहले आपनों करे हमें रिलेसर फंशन पढ़ चुक थे उसके बाद रिलेसर आना सेट पढ़ लिया था फिस तीन टैफ्स जो थे वह हम्होंने पढ़ लिया थे अर इसमें आपको बताया था अब इसके बास बहुत है अब इसके बास तो इसके बाद आपको पढ़ना है अब रिफ्लेक्सिल रिलेशन क्या होता है तो समझेगा जानों से एक ऐसा रिलेशन जिसमें सेट के सभी एलिमेंट्स खुद के साथ रिलेशन को रिफ्लेक्ट कर क्या एक ऐसा रिलेशन जिसमें सेट के सभी एलिमेंट्स खुद के साथ रिलेशन को रिफ्लेक्ट करें उसे रिफ्लेक्सिल रिलेशन कहते है अच्छा इसको मैथमेट्मेटिकल कैसे लिखते हैं जिसे रिफ्लेक्सिल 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 इमेज यहां पर रेंज है, मतलब जैसा object होगा वैसे ही तो उसका image बनती है, जैसा domain वैसा ही range है, मतलब दोनों same है object और वहां पर image, यहां पर क्या होता है, domain और range दोनों आपस में क्या होना चाहिए, same होना चाहिए, जिसे यह एजापताल करते हैं, आपको समयाते हैं, यह तक आपको मुने last time पर बताया था, अब इसका origin product मतलब 1,2,3 का हम cross product करते हैं, 1,2,3 के साथ, करते हैं, क्या-क्या आ सकता है, 1,1,1 का 1 के साथ, ऐसे 1 का 2 के साथ, ऐसे 1 का 3 के साथ, फिर 2 का 1 के साथ, 2 का 2 के साथ, 2 का 3 के साथ, ऐसे 3 के 1 के साथ, 3 का 2 के साथ, और 3 का 3 के साथ, यह क्या है, यह है आपका A cross A, Cartagen product of two sets, ठीक है, अब इसमें relation क्या हो सकते हैं, इसके बहुत से relation हो सकते हैं, इसमें एक relation मैंने इसमें लिग लिए, अच्छा, last time मैं आपको बताया था, कि relation क्या हो relation is the subset of given set, मतलब कोभी set given होगा, उसका subset relation क्या लाता है, तो इसमें इतने हैं order pair, और मैंने last time पर आपको इस बात और बताया थी, कि यह order pair है, जिसकों one element बहुते हैं, यह element, यह element, यह element, यह, यह, और order pair के बारे बताया था, कि यह जो दो, आपको element दीख रहे ही, यह element लाता है कि यह क्या बहुते है, order pair का first component, order pair का second component, first member of order pair, second member of order pair, ऐसे ही, तो इसमें रहे कुछ relation लिखे था, जैसे one one, one two, two two, three two, three three, अब आपको यह बताना है, देखेगा, रिफ्लेक्स समझें, रिफ्लेक्सिर रिलेशन में क्या होता है, कि X, Y होना चीज़, तो Y पर प्लेस पर क्या है यहां पर X, इसका मतलब है, कि इसमें होता है, X related to X, इसका मतलब यह है, कि एक ऐसा relation जिसमें domain और range, दोनों की value, same आए, आपको relation पेक्चल यह देखना है, कि X और Y, Y जो range होता था, तो वो भी X, same हो, मतलब समझें, ठीके, जिसे इसमें यहां पर डिफ्रेंट करने के बाद से, आप देखे, ती वी रिलेशन आपके साने बादे लिखे हैं, ठीके, 1,1, X और X, दोनों से, जो आपको object उसकी image है, मतलब दोनों से, यहां पर different है, कोई दिखकत में, same, ठीक, different तो यह आपका reflexive होगा, क्यों होगा बाद समझेगा, definition क्या बताई थी, एक ऐसा relation जो set के सभी elements, एक ऐसा relation जिसमें set के सभी elements खुद के साथ relation को reflect करें, मतलब खुद के साथ relation बनाएं, जिसे 1,1 के साथ, 2,2 के साथ, 3,3 के साथ, एक ऐसा relation जिसमें set के सभी elements खुद के साथ relation इसका मतलब यह होगा यह वाला नहीं होगा जाद रखिएगा इसमें एक चीज और पता दू जैसे लिख दिया यहां पर देखिए यह यहां पर देखिए यह आडेंटिटी भी है यह वाला रिफ्लेक्सिव है क्यों पहला हो गया टू टू बना लिए इसलिए रिफ्लेक्सिव होगा और यह आडेंटिटी में क्या होता था यह बाग याद रखिएगा अच्छा अब इसको अब नोट कर लेजिए इसके बदर इसके कुछ और एक्जामब बताता है चलिए अगले क्या पर इसे माले की एक्जामफल है ऐसे एक रिलेशन है यह समझ लिए ऐसे रिलेशन एक साइट है अब इसमें अगर ऐसा कोई रिलेशन हो जैसे ल1 रिलेशन हो जैसे ल1 रिलेशन है तो वो देखिए इन दुर में क्या रिलेशन है वो मैं बता रहा हूं ल1 रिलेशन में आपको सेट के सारे एलिमेंट्स खुद के साथ रिलेशन को रिपरेजन करें लेकिन अब देखिए जब आपका निमेरिकल या इस टैपका जिवा कोसेंस आप सौल करते हैं तो इस कोसेंस में क्या होता वो सुनिए कोसें में जब भी आपका X और Y दो आएं तो अभी मैंने आपको पता है कि रिफलेशन में क्या होता है यहां पर आप रिपढ़ा है X related to Y इसको क्या पढ़ते है X is related to Y लेकिन रिफलेशन के क्या होता है X खुद के साथ रिलेशन बताने का मतलब होता है X related to X X is related to X इसका मतलब Y के क्या होना चाहिए X को तो यहां लिखेंगे क्या for reflexive reflexive के case में क्या होगा for reflexive L1 related to L1 मतलब Y के place पर मतलब L2 के place पर आपने क्या रख दिया L1 क्यों रख दिया reflexive relation के लिए आपको पता है for reflexive relation L1 is related to L1 that is क्या जाएगा L1 पहला L2 जैसे R L1 related to L2 आपको दिया था L1 L2 आपसे पहला है आपने L2 के place पर क्या करती है L1 तो अब क्या जाएगा L1 पहला L1 क्या यह true है हाँ यह true है it's true so that given relation reflexive so that given relation is reflexive मतलब मैं यह बताना चाहता है आपसे कि अगर को इसन आपके सामने आ रहा हो और आप इसन में देखे यह मन सोचेगा कि इसमें तो x मैंने भी आपको बताए x, x यहाँ पर x नहीं है यह x, y कुछ लिखाओ तो उससे मतलब मैं reflexive की definition याद रखिएगा कि पहले वाला जो domain होता है वो range के साथ मतलब जो x होता है वो x के साथ ही relation बनता है इसका मतलब अगर यहाँ जो होगा आप वहाँ पर ही यहाँ पर भी वही लिखेंगे यह बात याद रखिएगा कि जैसे मेरे reflexive के case में क्या किया है L1 projected to L1 L2 था तो क्या हो गया है हमें रखना क्या है? L1 ही रखना है इसको जद्रेशन रखना है इसको जद्रेशन रखना है चलिए नहीं से क्यांपन जैसे मांगेजिए कोई relation कोई set है या कोई चलिए relation ही है इसको जद्रेशन रखना है इसको बिलोंग को रहे है आप अब आप से यह कोई रखना गए और कहाँ चेक करना है यह जो इसको जो रखना है यह रिफलेक्सियों है यह नहीं तो आपको भी मेरे तो रिफ्लेक्सिव के case में मताया है कि x related to x यहाँ पर a related to किसके साथ मुना चाहिए? a के साथ, यहाँ पर क्या लिखा है? b तो आप लिखेंगे for reflexive relation a repent to a that is a, a के साथ मुना चाहिए इसका मतलब आप b के place पर क्या लिखेंगे आप? a तो one plus याद रखिएगा, reflexive में क्या होता है? b y यह यहाँ पर तुछ भी हो चो रेंज के जिएका, तुछ भी हो हमको इसकी image यहाँ बनानी होती है मतलब जो यह है, वहीं यहाँ यहाँ रखना होता है यह बाद हैं रखिए तो यह आ गया, यह से है अब अगर यह माले से true होता है यह false है, क्या है अगर यह true होगा तो give a relation reflexive हो जाएगा अगर यह true नहीं होगा तो give a relation reflexive नहीं होगा अगर true है तो reflexive होगा true नहीं तो reflexive नहीं होगा तो अब एक बात आप सोचिए square आप जानते है, square of any natural number will be positive किसी भी होगा, क्यों कोई belong कर रहे है a और b दोन्यों natural number को belong दन है तो आपको पता है कि किसी भी natural number का square positive होता है तो अगर वो positive है उसमें one add करेंगे तो गेंटर दर क्या हो जाएगा 0, 0 से क्या हो जाएगा, बड़ा तो यहाँब आप दिढ़ेंगे it's true because of square of any positive लिखनी जेगा it's true because of square of any natural number will be positive so it will be greater than 0 hence the given relation is reflexive यह आपका का अच्छा एक और एक्जांपल सोचते है इसके बाद इसको जदी से नोट करें इसके एक छोटा दौग जांपल चलिए अगला जांपल देखे जैसे कोई relation है अच्छा इस relation में देखेगा मैं आपको सेट नहीं दूनगा कभी-कभी relation में सेट नहीं दिया जाता है देखेगा क्या होगा इसने लिखा है एक कॉमा बी सजडेट ए और बी कोई है सजडेट ए इस फादर आफ बी अब आपको बताना रिफ्लेक्सिव रहे हैं सोचेए एक कॉमा बी सजडेट ए इस फादर आफ बी ए जो है वो बी ठीक्या है फादर ए रिफ्लेक्सिव के लिए इसमें कोई सच्च चाहिए है क्या करेंगे आपको बता बी के प्लेस पर क्या लिख दा है आप लिखेगा फारिक्सिव यहाँ पारिक्टू है ए बेड़क्सियुरी इसले आफ निया है A is father of A एक एक पॉसिबल है? A is father of A possible नहीं है लिखेंगे इस नॉन पॉसिबल तो यह रिफलैक्सियू का आपका आएगा क्या है वो उसमें relation के फॉर्म में आए जैसे महालेजी एक और एक यांपर दिखते हैं जैसे लिखा है आ एक हुआ है कोई यह लेका हमा लेजे 1 1 1 2 2 2 3 3 4 4 और 5 5 और कोई सेट है 1 2 3 4 5 अब आप सोची यह रेफ्लेक्सिव है या नहीं है गएक में समय सेट के सबहरे मतलब के साथ रेफ्लेक्सि रेआई इसका मतलब यह हूई जो ये हैं वही आए, खुद के साथ relation बनाएं, मतलब जो 1 है, 1 के साथ relation बनाएं, 2 है, 2 के साथ बनाएं, 3, 3 के साथ, ऐसे कितने भी अनिमेंट है, खुद के साथ relation बनाएं, उसे हम रिफ्लेक्सिल relation बोलते हैं, याद रिखेंगा, चलिए अब हम लोग सुनट कले हैं, क्या होता है, सुनिएगा, मान देजिए आपको एक relation given है, x और y है, क्या, आपको x और y में है, तो जो relation x और y में है, अगर वही सेम relation y और x में भी हो जाए, तो ऐसे relation को स्मेंटर relation बनाएं, क्या कहां, कि जो relation, मान देजिए आपको एक relation given है, x और y है, ठीक, आपको x और y के । जो रिलेशं एक्स और वाई में घिवेन ए अगर वहीं । Вाइख में हो जाए तो उसे हम स्यमेट्रिक रिलेशं काहते है । जैसे मांनेजे मैंने का एक्जाम बन देतका हूँ सबसे फिर एक स्येट मांनेजग twitter पहले भी लिए था और लान्स अब इक रिलेशन जो मैंने फिर पहले लिया था L1, L2 अब यह रिलेशन हमारा सिमेट्रिक है या नहीं कैसे टॉच रहेगा आप क्या लगेंगे L1 रिलेटेड टू आपको गिवन है L1 पैरलर L2 ठीक है यह आपको गिवन है फॉर सिमेट्रिक फॉर सिमेट्रिक रिलेशन सिमेट्रिक के लिए क्या होगा आपने पता रहा है यह रिलेशन हो वही रिलेशन य और X में हो मतलब L1 और L2 में जो रिलेशन हो वही रिलेशन किस में होगा अब आपको बता है चेक करना है पर करने और इसे आपके बिलेशन बड़िए जैसे के और एक्जामपल देखलीे जैसे मालम चा वही थोड़ा जाया चेहसागर कुड़ाओ चलिए जीसे मालम सब्सक्राइब फीजाए ने पहले मिनाए एक्जामपल लिया था इसे के रिलेशन है R A, B Such that 1 plus A, B greater than 0 comma A and B both belongs to natural number दोने को उसको विलाउं का रहा है natural number अब आपको बताना है कि यह symmetric है नहीं तो आप लेखें कि गिवन रिलेशन गिवन रिलेशन A relative to B equal 1 plus A, B ठेक है आप अगे में रिलेशन क्या है now for symmetric रिलेशन आपका symmetric रिलेशन क्या होगा A relative to B for symmetric रिलेशन क्या होगा B relative to A that is अब क्या हो जागो 1 plus interchange कर दिया है A की जगह पे B की जगह पे याद रिखेगा symmetric में क्या होता है जो relation x-y के साथ बना रहा हुआ है वह ही relation y-x के साथ बना है मतलब domain के place पर range आजाए range के place पर domain आजाए मतलब A के place पर B B के place पर भी तो यहाँ पर आजा रहे हैं यह true है कि नहीं है यह true है आपको पता है कि जितने भी natural number होते हैं community property को वह follow करते हैं या लिखेंगे it is true so that given relation is symmetric एक ऐसा एक जाम्प पर आजाए जैसा माल नेजे को relation given है आपको R कहा गया A is brother of B आप लुको इसे टूट ने दिया गया आप से कहा कि एच्छा करना है आपको कि यह true है नहीं है तो च्छा करना है च्छा करते हैं A is brother of B A is brother of B और symmetric के लिए क्या हो जागा है आपकर for symmetric जैसे यह A related to B आपको B A related to B आपको given है A is brother of B और for symmetric relation क्या हो जागा symmetric lesson के लिए क्या हो जागा B related to A it is B is B is brother of A प्रोबे की नहीं सोचे A P का भाई है तो B A का भाई हो और नहीं होगा कोई confirm नहीं है कोई ज़रूरी नहीं है इसले ही यह आपको symmetric नहीं हो क्यों A B का भाई है हो सकता है A जो है B का भाई है B माल लीजे कोई गर कोई लड़की लोग तो A भाई है उसका लेकिन B उसका क्या हो B उसकी क्या होगी बहन भी हो सकती ही भाई भी हो सकता है दोनों हो सकता है जब 100% confirm नहीं हो उस case में आपका हम उसको टूर नहीं होंते अच्छा कभी-कभी इस फॉर्म में अच्छा इसको नोड़कर देजिए कभी-कभी आपका रिलियस्ट ऐसे ही हो सकता है जिसे 1-1 1-2 2-1 1-3 3-1 2-2 और आपको कहा जाए चट करना है किस सिमेट्रिक है नहीं तो देखिए 1-1 से तो मतलब नहीं है आप देखिए 1-2 2-2 के साथ क्या 2 का 1 के साथ हो रहा है हाँ हो रहा है 1 का रिलेशन 3 के साथ हो रहा है तो क्या 3 का 1 के साथ हो रहा है हाँ हो रहा है तो यह सिमेट्रिक होगा ऐसे ही मालने जिए कुछ भी अगर इसका इसके साथ रिलेशन है और इसका इसके साथ भी है की बहुत के साथ होना चाहिए अगर नहीं हो रहा है तो त्री का भी बैम के साथ होना चाहिए एक भी किसलिए होना चाहिए ये आपका ता मैं देम में है ये अर्ट बार यह मैंने दोगा लेटी है, इसकोट आदेता हुआ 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 है यह सेमेंट्रिक हैं हुआ है, जो देखिए, 1 का 2 के साथ हुआ है क्या 2 का 1 के साथ कहीं है? हां है, ठीक 3 का 2 के साथ justo मे Serve K 오늘 May Прोक तो 2 कर पमला हुआ हुआ है एक यह मैंने शार्यश्यता हुआ है रिक रड़़ा भ aspects हमने बढ़ते हैं inverse of relation inverse of relation का मतलब कि इसका दियान सह tweeting inverse of relation का मतलब होता है x related to y x is related to y x y के साथ relation में x is related to y inverse of relation का मतलब होता है कि आप यह पता है ना जो first लिखा होता है और डोमेन होता है उसके बाद योवाई होता है वो लोग होता है तो इन्वार्च देशल बैस पर क्या करते हैéqu कि-चो बेस्थ पर क्या रखते हैं एअ अगर relation में हम domain को range से और range को domain से interchange करते हैं अदला रहती है तो उसे हम inverse of relation गहते हैं और याद रखिएगा इस बात और हर एक symmetric relation inverse of relation को represent करता है मतलब कि अगर कोई symmetric relation है तो वो inverse of relation को represent करेगा जैसे यह है एक relation अच्छा मैं पहले क्यांता हूँ जैसे को relation आपको 1,2,3,2,3 एक relation इमाने हैं आप से काजिस का inverse of relation find करें तो inverse of relation find करता है 2,1,2,3,3,3 क्याकि आप inverse of relation find करने के लिए इसको escape place पर इसको escape place इंटर्चेंज करते हैं दुने की position interchange करते हैं दोनों की position interchange करते हैं दोनों की position interchange करते हैं इसमें तो पर नहीं के जलते हैं तो यह इननार साफ relation होता है अब एक बात समझेए अगर कोई symmetric relation है तो उसमें उस relation का inverse दोनों अपस में क्या होंगे? बराबर होंगे यह बात यहां लगेगा अगर कोई symmetric relation है तो उस relation का inverse भी inverse उस relation के बराबर होगा जैसे example के लिए यह लिखा है न इसका inverse निकालेजे जब यह आपके सामें निकालता हूँ देखे गजन से इसका inverse निकालता हूँ इस relation का inverse निकालता हूँ 1-1 का 1-1 यह होगा 1-2 का 1 interchange कर 2-1 का 1-2 1-3 का 3-1 3-1 का 1-3 2-2 का 2-2 क्या सारे order पिर जुन्या लिखें इसमें है 1-1 है 1-2 हाँ 1-2 है 2-1 2-1 भी है 1-3 भी है 3-1 भी है तो यह relation क्या है इसके क्यों हुए R के अपस तो याद रखिएगा symmetric relation वो relation होता है जो inverse भी बता है याद रखिएगा symmetric relation में relation और उसका inverse दोना अपस में क्या होता बराबार होता है अब हम लोग पढ़ते हैं अगला इसको रखिए चलिए अब आगे पढ़ते हैं अगला anti-symmetric relation इसको रखिए anti-symmetric relation क्या होता दिया दीजेगा अगर माल दीजे x is related to y क्या है? x is related to y और आपको ये भी गिवेंन y is related to x मतलब x जो relation y के साथ बना रहा है अगर वही relation y x के साथ बना रहा है अगर वही relation y x के साथ बना रहा है तो इन दोनों की help से x is related to y and y is also related to x मतलब जो relation x y के साथ बना रहा है अगर वही relation y x के साथ बना रहा है और इन दोनों की help से अगर ये आ जाए कि x equal y इन दोनों की help से अगर यह प्रूफ हो जाए कि X is equal to Y, X और Y दोनों आपसने बराबर हैं, तो ऐसे relation को मेंटे से मेंटर relation बूलते हैं, जैसे यहां पर देते हैं, आए यहां पर समस्ते हैं, जैसे मान देजिए, एक relation given है, X, Y such that, X is divisible by Y, और X और Y दोनों को इसको बिवाम करते हैं, नैचुरल एक आपको relation given है, X, Y such that, X is regular by Y, X, Y both belongs to natural number, तो आपको बताने हैं, अगर anti-symmetric relation कैसे क्या है, देखें तो, इस relation में आप देखें, X is divisible by Y, X, Y is divisible by Y, यह आपको given है, मान देजे, X related to Y, कहा गया है, कि जो X है, वो Y is divisible है, और अगर Y related to X भी हो, तो इससे क्या हो जागा, Y is divisible by Y, X हो जागा, ठीक, तो इमें दोनों से क्या, यह तभी कर possible है, जब आपका X परावर क्या हो, Y हो, अभी तो possible है, जैसे साजिएगा, दोनों के दोनों natural number हैं, घहा एक natural number, दूसे natural number से divide हो रहा है, ठीक, जैसे मान देजे, एक natural number है, आपका 4, एक natural number मान देजे, 8 हो, तो अगर 8, 4 से divide हो रहा है, तो तो आ रहा है, ठीक, और अगर 4, 8 से individual तो हैंगे, अगर मैं कहूं कि X, Y से individual है, और Y, X से individual है, दोनों true goals हो, तो कब होगा यह, जब आपका X अगर आप से कहा जाने ही एधिस्मेट्रीक रिलेसंत इसमें क्या होगा अगर यह भी टू है और यह भी टू है तो इस पॉसिबल और एक्स और यह वोथ और दोनों की दोनों क्या हूँ नेश्ट पढ़ते हैं ट्रोंस्ट्यू रिलेस्ट्र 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 रि A और B में के relation given एक X Y है इतना गिवन याई रोबी और आपको Y और J में इतना डिवन है मान दीजिये आपको X और Y में में इतना गिवन है दूसरा बैयो और डी ओर दिवन है दूसरर डिवन हो या ना हो अगर रोच है आपको गीवन है हमें मानना पड़ेगा अपने तरफ से, क्या मानना पड़ेगा इस बात की नियानी चेपा, जो इसमें last में होना, वो यहां पे starting में होगा, जैसे A is related to B है, एक relation given है, दूसरा नहीं given है, तो आप एजूम करेंगे, क्या जूम करेंगे, इसका वाला पहले लिख लेंगे, फिर relation और किसी और नमबर की साथ, तो याद रखेगा, X is related to Y given है, यह given है, तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है, तो हम एजूम करेंगे, X is given है, X is related to Y, and Y is related to Z, X और Y में जो relation है, वही same relation आपने Y और Z में एजूम कर लिया, और इन दोनों की help से, या इन दोनों की help से, अगर यह proof हो जाता है, एक्स और Z में भी वही relation है, तो ऐसे relation को हम ट्रांस्ट्य रिलेशन बोलते हैं, इन दोनों की help से, अगर यह proof हो जाता है, A is related to C, तो ऐसे relation को हम ट्रांस्ट्य रिलेशन बोलते हैं, जैसे example देते हैं, अभी थोदे पहले मैंने एक example लिया था, S equal, all lines in half plane, जैक किस सट है, relation लिलेशन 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 लिलेशन, L1, L2, L1, L2, such that L1, L2 ऐसे हैं, कि L1 पहला, L2, और L1 और L2, दोनों किसको विलाउग कर रहे हैं, S को, All lines in half plane का मतलब क्या होता पता है न, यह मांग लिए पूरा board एक plane है, और इस plane में 1000 लिलेशन होंगी, जो आपस में क्या है, parallel है, अब हमको बताने कि ट्रांश्ट्यू है कि नहीं है, तो अब देखिए गांस, A, sorry, L1 related to L2, क्या गिवेन है, L1 parallel L2, एक और अपने तरफ से लिया, देखिए इसका लाश को उठाया, और एक पने तरफ से एक line ओले लिए L3, वो कैसे है, कि L2 parallel L3, मतला माले जो यह line L1 है, यह line L2, यह दोनों आपको parallel पहले से दिये रखिए, आपने तीस्दी line क्या की, assume कर ली थी, कि L2, L3 के parallel, L1, L2 आपको पहले से दिया है, आपने L2 और L3 पे महीं कर लिया, तो आप अब खुस सोचिए, L1, L2 parallel, L2, L3 के parallel है, तो क्या इन दोनों relations से यह दिया जाएगा, from first and second relation, L1 क्या हो जाएगा, पैलर किसके हो जाएगा, L3, इसका मतलब L1 related to L3 आदिया, इसका मतलब नहीं होगा, कि जो given relation है, वो क्या हो गया, ट्रांस्टर, अच्छा, इसका एक और example देजिए, माल देजिए, कि, आगर माल देजिए, L1 perpendicular L2 है, यह ऐसे दिया हो, और आप से काया का बता तो ट्रांस्ट्यू है यह नहीं है, तो आप क्या करते है, L1 L2 के perpendicular है, ऐसा relation given है, आप नहीं जूम क्या किया, इसका पहले उठाया, परपेंडिकुलर का साइन, और अपने तरफ से इस लाइग नहीं है, यह जूम कर लिया, आगर L1 L2 के perpendicular है, L2 L3 के perpendicular है, तो क्या इससे आप यह बोल सकते हैं कि L1 perpendicular L3, अगर आप बोल सकते हैं, तो यह given relation ट्रांस्ट्यू हो जाएगा, अगर आप नहीं बोल सकते हैं, अगर यह नहीं हो सकता, तो ट्रांस्ट्यू नहीं होगा, क्यों, X related to Y, आपको given था, Y related to Z, आपने जूम क अगर इससे यह आजाता है, तो ट्रांस्ट्यू नहीं आता, ट्रांस्ट्यू नहीं, देख रहते हैं, मन कीजी सोचिए, एक L1 एक लाइन लेगे, यह लाइन L2 है, यह लाइन L2, यह लाइन L2, यह लाइन L2 के क्या है, प्रपेंडिकूलर, अब इसमें तीसरी लाइन आप इस से लोपासे प्रपेंडिकूलर है, तो क्या इससे L1, L3 के प्रपेंडिकूलरो दिह रहा है, क्या, बिलकुल नहीं, दोनों आप आक इसमें क्या है, पहला यह नहीं हो सकता, तो फिर यह क्या होगा है, याद रहेखे ओर ट्रांस्ट्यू नहीं होगा, थिक्श वाइन .. और आप y-g में एक्रिलिसन एजियों कर ले या आपको given होना चाहिए और एजियों करने वाद इन दोलों के helps अगर यह proof हो जाता है तो तो ट्रांस्ट्ट्यू अदरवाइस को ट्रांस्ट्ट्यू नहीं होगा ठीक इसको नोट कर लेजिए कि अच्छा यह का वामा थैटीं को मां तू थी कॉमना थी को मां मद चाहिए आप यह श्रीशन अगर आपसे ताउस्ट्ट्यू ररे ने तो दीकेगा प्रिवा इह आंसे असे सुनिएगा एक्स का किसके साथ है प्रिशन होना चाहिए य के साथ, y का किसके साथ रिलिसन हो रहा है, जेड के साथ, और फिर इन दोंों से क्या आना चाहिए, x is related to z, चैरे देखते हैं, 1, 1 तो तुम्हों से लिसे, फोल मतलब नchez, 1 का 2 के सथ रिलिसन हो रहा है, 1 का 2 के साथ, पहला हो रहा है, 1 का 2 के साथ. अब आपको क्या चाहिए यहां पर देखिए X के प्लेस पर 1 है Y के प्लेस पर 2 है तो अब 2 का किसी और के साथ रिलेसन हो रहा है 2 का 3 के साथ रिलेसन हो रहा है यहां को मैं इसको बताऊं तो इसमें X related to 1 2 के साथ 3 के साथ इन दोनों से क्या आना चाहिए x related to z मतलब 1 related to z यह पाना चाहिए है कि यह है क्या है तो इसका मतलब यह relation भी ट्रांस्ट्टिव होगा अब equivalence relation, यह नीचे दो equivalence relation बढ़ता हो एक ऐसा रीलेशन जो रेफ्लेक्सिव सिमेटृक और ट्रॉंस्टिव तहनों हो अइसे रेलेशन को क्या बोलते हैं एक और यहांतो हैं जैसे भी थोड़ देर पहले हमने आपसे एक जाम पर लिया था कि जैसे S लिखते थे हैं हम दिखा था All lines in a plane और अपसे हमने एक relation दिख दिया था L1, L2 such that L1 parallel L2 L1 and L2 both belongs to S अगर आपको चख करना हो कि ये Rivalence relation है नहीं तो first of all ये क्या होना चाहिए Reflexive होना चाहिए Then Symmetric Then Trusted तो देखे Reflexive है हमने Reflexive के case मरूने क्या पढ़ा था L1 किसके साथ relate करना चाहिए L1 के साथ तो यहां पर भी क्या जाएगा L1 L1 parallel L1 मतलब कोई line खुद के साथ parallel होती है तो इसका मतलब इसम क्या हो जाएगा Reflexive Symmetric के case में क्या होता है इन दोनों को Interchange करेंगे L1 के place पर L2 और L2 के place पर L1 मतलब यहां पर L2 यहां पर L1 अगर L1 L2 के parallel है तो L2 भी L1 के parallel होगी इसका मतलब यह क्या हो जाएगा Symmetric Transitive Transitive के case में क्या है L1 parallel किसके है L2 के आपने गजुम किया L2 parallel किसके L3 के इन दोनों से आपका आजाएगा L1 parallel L3 यह क्या हो जाएगा Transitive यह जो relation है यह क्या होगा Equivalence relation याद रखे है Equivalence relation क्या होता है ऐसा relation जिसमें ऐसा relation जो Reflexive Symmetric और Transitive से जैसे कोई relation दिवैने आपको A, B such that A greater than equal B और A और B दोने को इसको विलों करते है Real number यहाँ पर R क्या है आपका? Real number है याद रखेगा यहाँ पर R क्या है आपका? Real number अब यह यहाँ पर R Real number है याद रखेगा Relation इसमें एकाम करते Relation और R है तो आप कन्फीज हो सकते हैं कि यह R Relation तो नहीं है तो यह Qsन है आपको R equal R equal to R equal given है A, A, A greater than B और A, B both belongs to real number R तो अब यह relation आपको Check करना है कि Equivalence Relation है या नहीं है चलिए check करते है सबसे पहले for रिफ्लेश्य लिलेशन ते लेठी तो अधी व आई कि एकर आई ऑपर सचर्था जैसरिर्व जये है अब थो अब आप पिस बास सूचिए, रिफ्लेक्सिय रिलेस्टर में आप पिस सब्सक्राइब था, X, एक्स के बरावर हो, उसके अलावर क्या आता है को मतलब नहीं है, यहां पर आपके, माल लिज में यह एक्स है और यह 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 तो यहां पर देखे, आ, एक बराबर यी तो है छोटा है कि बड़ा है उससे हमें मतलब नहीं है अगर हम यहां पर रियल नंबर में 1 रखेंगे तो 1 आएगा 2 रखेंगे 2 आएगा माइनस 10 रखेंगे माइनस 10 आएगा कुछ भी रखेंगे वो आएगा तो इसका मतलब और डैस या कोई भी रिलेशन की मैंने उसमें जो आप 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 बनता है उसमें जो नंबर यहां आएगा वह नंबर यहां आएगा दोनों से तो लेकिन क्या इस ट्रू आप तो इस केस में यह नहीं देखना है याद रिखेगा यह सुचे रहा कि यहां पर greater and equal है तो equally क्यों लिए greater नहीं लिए ऐसा नहीं हमने दिया दो लू है जिसे एकजांबर के लिए आपको हम संधाने के क्यों कर दे किसे रिलेशन से अगर आप और भी नंबर रखते हैं रिया नंबर में हाँ, जिसे मनषे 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 आप लागे जो रखेंगे वही तो आईगा greater भी आसा, जिसे मनषे यहां बन रखा यहां पर बनाऒे यहां 2 रखा तो भी यहां बन हो सकता है जिसे मनषे 2,1 हो सकता है लेकिन आप 1 1 के बास जैब रहा कुझे उसके इक्वल भी तो आएगा जिसे मन दे टू रखा लागत फिर हो सकता है कि यहां पर आपका 3,2 भी आजाए, कुछ भी हो सकता है लेकिन नमबर तो दोर आपस में बराबर है ना, यह ग्रेटर है यह मानते हैं तो ग्रेटर वाला भी आएगा लेकिन इक्वल वाला भी तो एक्वल एक्वल हो गया और सारे अलेमें इसमेह लेंगे तो रिफ्लेक्सी हो गया तो याद रखेंगा रिफ्लेक्सी के केस में जब इस्टाइक का कॉसन आएगा तो आप उन दोनों को आपस में देखेगा कि बराबर है या नहीं, इक्वल है या नहीं, तो इस्टू, so the given relation is, for symmetric relation, आपको symmetry नहीं पता है, यह आपको given है, क्या given है, ऐसा given, for symmetric क्या होगा, यह तो आपको given, for symmetric, B related to A, that is, क्या हो जाएगा, A के प्लेस पर B, B के प्लेस पर A, क्या है, यह यह साही है, यह गलत हो गया, यह जो relation था, वही relation यह है, क्या, नहीं, चेंज हो गया, तो इसका मतलब यह क्या है, symmetric, नहीं, यह लिखेंगे, it's not true, so that given relation is not symmetric, ट्रांस्ट्यों, ट्रांस्ट्यों, यह अच्छे समझेगा, A, B, K है, A और B में यह relation था, आपने जूम क्या क्या, जो इसका है, उसी जैसे आपने जूम क्या है, A, B में यह relation था, लिखेंगे, given that, बहुत बनाया, जिसे माँ लिखा, given that, A related to B, यहाँ अगो given का, जिससे इसे लिखना आपने करना होतों इसे, आपने लिखेंगे, आपने जिश्ट्यों क्सान बनाया, A related to B, अब बोथ रिलेशन इन तोनों रिलेशन से इसमें देखें एक बी से बढ़ा है बी सी से बढ़ा है अब रिलेशन रिलेशन इस तो इसका मतलब यह रिलेशन क्या हो जागा इसका मतलब यह रिलेशन गिवन थे यह रिफ्लेक्स्यू है ट्रांस्ट्यू है बट सिमेट्रिक नहीं है याद रिखेगा तो ऐसे कोई भी जब भी कोई आपके पास कोई कोशन हो जिसको सौल करना हो तो रिफ्लेक्स्यू के केस में हम लोग क्या करते हैं यहां पर एक्स यहां पर वाई यह ए और बी तो बी के प्लेस पर यह यहां पर किया करना होता है यहां पर मंगता पर फिर आप के वो चीक्त कि दू है किजिए अगर रेफ्लेक्से में क्या करना होता है वे और भी करना होगता है कि कि A, B, में जो relation है उस relation के बाद आपको जीन करना होता है दूसरा रिलेषन यह आपको गींवेर है तो ठीक नहीं कीवेर है तो जीन करना पड़ता है और जीन करने कि तो वो रिलेशन ट्रॉंस्टिव अगदर में ट्रॉंस्टिव नहीं हो, इसमा ज़ली से नोट करने जाए चलिए, next question देखते हैं जिसमें कोई रिलेशन आर जिसमें कहा गया है A, B such that A is brother of B मालने जिसमें कोई रिलेशन आर B में कहा गया है A is brother of B और आप से बुला गया है कि check whether the given relation is equivalence or not आपको बताना है कि यह relation जो है वो equivalence है नहीं है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे reflexive reflexive case में आपको पता है for reflection B के place पर क्या होना चाहिए A तो यहां लिखेंगे क्या for reflexive relation for reflexive relation is referred to A that is A is brother of A is brother of kohi khud ka भाई khud ka brother नहीं होशकता not possible looking if not possible so that given relation is not reflexive I say for symmetric for symmetric relation symmetric relation में क्या होगा? interchange है जाएका B is related to A that is अभी आपको दिया था A is brother of B interchange A की जगह पर B की जगह पर A मतलब B is brother of A B कभाई है? अभी था A B कभाई है? A is brother of B A B कभाई है? B is brother of A यह possible नहीं ही ए है क्यों? possible है भी नहीं 100% नऌर से हो जब 100 % से हो नहीं हो उस case में उस केसbling माना जाता है क्योंग? क्योंकि B यहा पर एक girl भी हो सकता と получится contractor is brother कँ हो सकता sister भी भी सकता इस case में यह not possible इसलिए से्मेट्रीर भी नहीं और इफ्लेक्सिन नहीं होगा के क्या होगा सुचिए ए डिय थो वी क्या है भर यह ऑप यह और Ha कि ने यह किया पी रिभु तो इससे क्या होगा आप इन दोनों रिलेशन से अगर ए बी का आपने रिलेशन क्या होगा आपने रिलेशन क्या होगा इस बात पिद से समझते हैं A is related to B था, A is brother of B, A जो है वो B का भाई है, A B का भाई है, आपने एजुम क्या किया, B related to C, B जो है वो C का भाई है, तो यहाँ पर B कोई लड़की हो ही नहीं सकती, क्यों, क्योंकि B is brother of C, आपने एजुम किया, B brother of C, B जो है वो C का भाई है, यहाँ पर C कुछ भी हो सकता है, जे भी C का भाई है तो इससे यह धन्फ होगा यह सेनी होगा। तो ऐसा ही आप इसकी कोशन सॉल्फ करने की कोशिस करिए एगा, जो कोशन ना है भो अपन जबत कोशते हैं। और इसके आलाउं अब इसके आगे का नेस्ट थीडियो में पढ़ेंगी। ठीक है, Thank you